Welcome to channel दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग इस वीडियो में जो देखने वाले हैं दोस्तों, वो देखने वाले हैं भारतीय राजव्यवस्था का class number three. Already channel पे क्लास दो तक भारतीय राजव्यवस्था का, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ से इस क्लास में जो स्टार्ट है वो क्वेश्चन नंबर 74 से स्टार्ट है। तो इसके जो पहले का क्वेश्चन है 73 टोटल क्वेश्चन, वो क्लास वन और दो में हम करा दिए हैं दोस्तों। तो ये मेरा क्लास थ्री होने वाला है। इस क्लास में हम लोग क्या देखते हैं कि जो ऑल बीपीएससी यानी कि बीपीएससी के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जिसमें भारतीय राजव्यवस्था यानी कि INDIAN POLITY से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका सीरीज करते हैं। ये बहुत ही एक बेहतरीन सीरीज है दोस्तों। इसमें आपको अभी तक में जितने भी बीपीएससी के प्रीवियस ईयर एग्जाम हुए हैं उसका क्वेश्चन मिल जाते हैं, जो कि आपको बिहार शिक्षक बहाली 2023 जो कि अगस्त में होने वाले हैं उसमें यह एक रामबाण साबित होगी, क्योंकि ये पहला बार जो हो आप जैसे जान रहे हैं कि बिहार शिक्षक बहाली बीपीएससी पहली बार ले रहा है। तो इसमें जो क्वेश्चन भी रहेंगे दोस्तों, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि प्रीवियस ईयर ही क्वेश्चन रहेंगे। तो ये बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना ही करना होता है। इसी को देखते हुए चैनल पे ऑलरेडी हिस्ट्री का जितना भी बीपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था वो सारा का सारा अपलोड कर दिया गया है। वैसे ही ईवीएस का जितना भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था दोस्तों वो भी अपलोड कर दिया गया है। ये तीसरा सीरीज चल रहा है हम लोग का पॉलिटी का, ये भी जल्दी ही खत्म हो जाएगा। तो चलिए अब क्लास को स्टार्ट करते हैं। अगर कि आप चैनल पर नए हैं तो पहले जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए। अब बिना देरी के हम इस क्लास को स्टार्ट करेंगे। जैसे ही चलते हैं मेरा इस क्लास में INDIAN POLITY का आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है मेरा, बयालीसवें संविधान संशोधन के 10 आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? तो वो जाना जाता है मौलिक कर्तव्य के नाम से। जैसे कि इससे पहले के क्लास में हमें बता दिया था जो मौलिक कर्तव्य था दोस्तों वो टोटल 10 था, लेकिन जो छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा इसको एक और जोड़ दिया गया तथा टोटल जो मौलिक कर्तव्य मेरा हो गया दोस्तों वो हो गया ग्यारह, ठीक है। तथा इसी मौलिक कर्तव्य को आचार आदेशों के नाम से भी जाना जाता है। आशा करता हूँ कि आप इतनी बातें समझ गए होंगे। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल मेरा यहाँ पे है, निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो अब कौन सा मौलिक कर्तव्य है दोस्तों? वो है मेरा हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, ये मेरा मौलिक कर्तव्य है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर छिहत्तर है यहाँ पे, जैसे देख सकते हैं आप लोग कि राष्ट्रपति है क्या है? संसद का हिस्सा नहीं है, संसद का हिस्सा होता है, संसद का हिस्सा होता है और संसद में भाग लेता है। तो राष्ट्रपति जो दोस्तों वो संसद का हिस्सा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी मेरा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जैसे कि इससे पहले इसके बारे में कुछ हम लोग जान लेते हैं। आपको पता होगा जो भारत का राष्ट्रपति होता है दोस्तों वो लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों का मतलब मिलजुल कर संसद का निर्माण करता है तथा वह संसद का एक अभिन्न अंग के रूप में जाना जाता है राष्ट्रपति को। आशा करता है इतना आप समझ गए होंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 77 मेरा आता है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, कैसे किया जाता है? जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, एकल हस्तांतरण सॉरी एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली द्वारा, अनुपातिक मत प्रणाली द्वारा या खुला बैलेट प्रणाली द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये दोनों आंसर सही है, क्योंकि जो राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है वो ऑप्शन बी से भी होता है और अनुपातिक मत प्रणाली के द्वारा भी होता है। ठीक है, तो आप इसको कर सकते हैं। अगर कि आपको इस क्वेश्चन के बारे में और कुछ जानकारी है तो आप कमेंट सेक्शन में साझा हमसे कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। मेरा यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं 78 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद होता है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है। कौन उसका जो मतलब निपटारा करता है दोस्तों, वो निपटारा करता है भारत का सर्वोच्च न्यायालय। ये इसका जो मतलब उल्लेख मिलता है हमको आर्टिकल 71 में मिलता है, तो ये बातें याद रखें। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल चलने से पहले अगर कि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। आपको लाइक करने से कुछ नहीं होगा, लेकिन मेरे को मोटिवेशन मिलेगा कि मेरे वीडियो से आपको फ़ायदा हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। मेरा सवाल नंबर उनासी है, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। कैसे हटाया जा सकता है? तो उसको संसद के द्वारा हटाया जा सकता है, जैसे कि जो आप जानते हैं महाभियोग आर्टिकल नंबर सेवन सॉरी सिक्सटी वन के थ्रू उसको हटाया जा सकता है। उसी तरह अगर के हम नेक्स्ट सवाल अस्सी में चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे क्या है, भारत का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन है? का नहीं कि हमको बताना है कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है, तो होता है मेरा राष्ट्रपति, ये सब लोग जानते हैं। उस, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन होता है? तो वो होता है मंत्रिमंडल सचिव। जब आप यूपीएससी क्रैक करते हैं तो जब उसका जो सबसे हायर पोस्ट होता है दोस्तों, वो होता है मेरा मंत्रिमंडल सचिव। तो ये बात आप लोग याद रखिएगा, इसको ही बोला जाता है, यानी कि ये बोला नहीं जाता है, हम ये जो होता है दोस्तों मंत्रिमंडल सचिव, वो सिविल सर्विस बोर्ड का पदेन अध्यक्ष, यूपीएससी का जो अध्यक्ष होता है यही होता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ हम चलते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा यहाँ पे जैसे देख सकते हैं, भारतीय संविधान में केंद्रीय सरकार की अधिशासी शक्तियों को किसमें निहित किया गया है? तो वो किया गया है भारत के राष्ट्रपति में। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट मेरा सवाल है क्वेश्चन नंबर तिरासी, यहाँ पे क्या दिया गया है कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। कब कर सकता है? हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर और युद्ध के आधार पर, या उपयुक्त वर्णित सभी कारणों। तो ये मेरा डायरेक्ट हो जाएगा यहाँ पे उपयुक्त में से सभी। जैसा कि आपको पता होगा कि आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन।
और 360 मेरा तीन तरह के आपातकाल के घोषणा के बारे में बताता है, जो कि यहाँ पे दिया गया है, यानी कि हो जाएगा मेरा उपयुक्त में से सभी। ठीक है, आशा करता हूँ आप लोग ये सब समझ रहे होंगे। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर मेरा यहाँ पे चौरासी नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, क्या है कि प्रायः किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो जो राज्य में राज राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है दोस्तों, वो मेरे को गवर्नर से पूछकर लागू किया जाता है तथा इसका वर्णन आर्टिकल मेरे को 356 में मिलता है, याद रखें इस बात को। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा यहाँ पे है कि भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है। कौन सा अधिकार नहीं देता है दोस्तों? तो वो देता है राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार नहीं देता है, क्योंकि राज्यों का मुख्यमंत्री का नियुक्ति दोस्तों वो राज्यपाल करता है। ठीक, ये इसका वर्णन मेरा 164 में मिलता है आर्टिकल नंबर, ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। ये क्लास थोड़ा सा लंबा होगा तो आप लास्ट लास्ट तक इस क्लास के बने रहें तथा वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आपका देखिए मैं चाहूँ तो ये क्लास को थोड़ा छोटा-छोटा भी करा सकता हूँ दोस्तों, लेकिन आपका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है और कम समय में हमको पूरा का पूरा हम लोग को सिलेबस को कवर करना है, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा आप लोगों को मैं सवाल बता रहा हूँ। इसमें टोटल लगभग लगभग पचास क्वेश्चन मिलेंगे आपको। ठीक, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छियासी है मेरा, जैसे कि देख सकते हैं भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह क्या करे, वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाएं। जैसे कि आपको पता होगा सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश को हटाने का मतलब प्रक्रिया है दोस्तों, वो आर्टिकल 124 में है। तो इसको कैसे हटाया जा सकता है, तो पहले इसको साबित करना होगा कि किस कारण से इसको हटाया जा रहा है, तथा इसको साबित करने के लिए लोकसभा तथा राज्यसभा के कम से कम जो मत होने चाहिए वो दो तिहाई बहुमत प्राप्त होने चाहिए, उसके बाद ही राष्ट्रपति इसको हटा सकता है। ठीक है, आशा करता हूँ इतना आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। मेरा नेक्स्ट सवाल आता है दोस्तों, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, वो कौन से राष्ट्रपति थे, मतलब किस राज्य से वो बिलोंग करते थे? तो वो बिलोंग करते थे दोस्तों बिहार से। जैसे कि पता होगा भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, तो वो जो राजेंद्र प्रसाद थे दोस्त वो थे बिहार से। आशा करता हूँ आप लोगों को सब कुछ समझ में आ रहा होगा। कोई दिक्कत हो, परेशानी हो तथा अगर तैयारी करने में आपको किसी तरह का कुछ डाउट लग रहा हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताएँ। ठीक, अट्ठासी नंबर मेरा क्वेश्चन यहाँ पे है दोस्तों, कौन सा कथन असत्य है? तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं तो ऑप्शन नंबर सी में अगर पढ़िएगा दोस्तों आप, तो वहाँ पे दिया गया है उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, जो कि ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा यहाँ पे जैसे कि आप आइएगा तो नेक्स्ट सवाल नवासी नंबर सवाल, राज्यसभा का सभापति कौन सा होता है? तो ये सब लोग जानते हैं कि जो राज्यसभा का सभापति होता है वो उपराष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट है, भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है, किसका मुख्य है? तो वो मुख्य होता है दोस्तों केंद्रीय सरकार का मुख्य होता है। जैसे कि आपको पता होगा कि आर्टिकल 74 में वर्णित है कि भारत का एक राष्ट्र मतलब प्रधानमंत्री होगा जो राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा है, अब मैं जितने भी बातें बोल रहा हूँ वो आप उसको भी ध्यान से सुनने का कोशिश करें, क्योंकि हो सकता है कि मान के चलिए अभी ये सवाल पूछा, उसके बाद जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ इस बार वो सवाल पूछ दे, तो इसीलिए वो भी एक बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है यहाँ पे कि संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री उत्तरदायी होते हैं, किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो वो उत्तरदायी होते हैं दोस्तों मेरे केवल और केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं मंत्रिपरिषद। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट सवाल मेरा है, मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होता है। तो ये मेरा स्टार सवाल लगा सकते हैं कि जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पे, जैसे कि हम ऊपर में बताएं आपको, जो मंत्रिपरिषद होता है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, लेकिन इसमें लोकसभा तो ऑप्शन दिया ही नहीं था, तो ये अगर के लेकर चला जाए तो प्रधानमंत्री के हो सकता है, लेकिन इस सवाल को हम स्टार लगाते हैं। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा यहाँ पे है 93 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करती है? तो वो जो कार्यपालिका है दोस्तों विधायिका के अधीन रहकर काम करती है। विधायिका यानी कि जो नियम कानून बनते हैं उसके अंतर्गत में ही ये काम करता है। ठीक, उसके बाद अगर के नेक्स्ट सवाल में हम बढ़ना चाहे, सवाल नंबर चौरानवे मेरा यहाँ पे है, तो दिया गया है सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ऑप्शन इसको पढ़ना पड़ेगा। विधायिका जो होता है न्यायपालिका के प्रति जवाबदेह होता है, तो बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। विधायिका कार्यपालिका के प्रति जवाबदेह होता है, नहीं दोस्तों, जो कार्यपालिका होता है वो विधायिका के प्रति उत्तरदायी होता है, तो मेरा ये भी सही नहीं होगा। विधायिका एवं कार्यपालिका दोनों स्वतंत्र है, नहीं, जो कार्यपालिका है दोस्तों वो विधायिका के अंतर्गत में काम करता है। तथा जो नेक्स्ट सवाल है, नेक्स्ट मतलब ऑप्शन है यहाँ पे, राष्ट्रपति न्यायपालिका के प्रति उत्तरदायी यानी कि जवाबदेह होते हैं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरा उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल यहाँ मेरा है, भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो जैसे ही ऊपर में हम बताएं वो जवाबदेह होता है लोकसभा के प्रति, क्योंकि जो प्रधानमंत्री होता है दोस्तों वो लोकसभा का बहुमत दल का नेता होता है। नेक्स्ट सवाल है मेरा, भारत में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग कब किया, मतलब किस आर्टिकल में किया गया है? तो वो किया गया है दोस्तों मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग आर्टिकल तीन सौ बावन ईस्वी में। जब आर्टिकल तीन सौ बावन ईस्वी में देखिएगा दोस्तों तो उसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति आपातकाल का घोषणा तभी कर सकेगा जब मंत्रिमंडल उसे लिखित रूप में सूचित करेगा। तो मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग यहीं पे किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा यहाँ पे 97 नंबर सवाल में कि भारत सरकार को भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो जैसे कि पता होगा दोस्तों, ये अटॉर्नी जनरल जो होते हैं, महान्यायवादी जिसको बोलते हैं, जिसका उल्लेख आर्टिकल 76 में मिलता है, वो कानूनी विषयों पर भारत सरकार को सलाह देता है। तथा अटॉर्नी जनरल को दोस्तों भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी भी बोला जाता है। तो ये सारे चीज़ों को आप लोग अच्छे से याद रखें। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे मेरा आता है कि भारत का महा सॉरी भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो नियुक्त किया जाता है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। उसी तरह जिस तरह सेंट्रल गवर्नमेंट में भारत का महान्यायवादी होता है दोस्तों, उसी तरह मेरे एक राज्य सरकार में को कौन परामर्श देता है? तो वो देता है दोस्त मेरा यहाँ पे एडवोकेट जनरल, जिसको महाधिवक्ता भी बोलते हैं। तो आप याद रखिएगा, ये दोनों में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। जो एडवोकेट जनरल का मतलब हमको जिक्र मिलता है आर्टिकल में, आर्टिकल वन सिक्सटी फाइव में मिलता है। ठीक, आशा करता हूँ इतना आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद नेक्स्ट में चलते हैं। अगर कि आपको भूख लगी हो, प्यास लगी हो, जाके पानी पीजिए, घूमिए फिरिए और फिर आके पढ़ाई स्टार्ट कीजिए अपना, क्योंकि ये करना बहुत ज़रूरी है दोस्त। सौ नंबर सवाल में हम देखते हैं, आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? तो वो किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन में। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ अगर के हम चलते हैं, जैसे कि आपको पता होगा नेक्स्ट सवाल मेरा क्या, क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं कि लोकसभा का नेता कौन है। तो लोकसभा का नेता कौन होता है दोस्तों? वो होता है लोकसभा का नेता मेरा प्रधानमंत्री। ठीक, प्रधानमंत्री का जिक्र कितने आर्टिकल में है, जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में आप बताएँ। नेक्स्ट सवाल है, लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति को न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? तो पता होना चाहिए लोकसभा में निर्वाचित होने के लिए आपको न्यूनतम 25 वर्ष चाहिए और राज्यसभा में नियुक्ति होने के लिए आपको जो न्यूनतम चाहिए 30 वर्ष होनी चाहिए। यहाँ पर फिर से वही सवाल है दोस्तों कि लोकसभा का सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति को किस आयु से कम नहीं होना चाहिए? तो वो 25 साल से कम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल भी मेरा लग रहा है वही है, हाँ नेक्स्ट सवाल वही है कि संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या होनी चाहिए। जैसे कि पता होगा संसद का जो सबसे निचली सदन होता है दोस्त, वो होता है मेरा लोकसभा। तो लोकसभा का सबसे कम उम्र कितना है मिनिमम, यानी कि 25 वर्ष आपको होना ही चाहिए। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है यहाँ पे, लोकसभा का चुनाव का कोई प्रत्याशी अपनी जमानत रद्द कर देता है जब खो देता है उसे प्राप्त न हो जितना मतलब वोट मिले उसका एक तिहाई या एक चौथा या एक पाँचवा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्त उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका क्या कारण है मैं बताता हूँ कि कोई भी प्रत्याशी अगर के जो चुनाव में खड़ा होता है, अगर उसको वैध मतों का एक बटा छः मत नहीं मिलता है तो उसका जमानत रद्द हो जाता है। आशा करता हूँ इतना आप लोग समझ गए होंगे। ठीक, उसी तरह अगर के नेक्स्ट सवाल में बढ़ते हैं तो नेक्स्ट सवाल यहाँ पे मेरा है कि लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन सन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना का आधारित है।
तथा किस वर्ष तक तक यह अथावत रहेगी? तो आप जान सकते हैं 2026 तक जितना सीट है उतना ही बनी रहेगी। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर मेरा है कि वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन जो आवंटन है आधारित है, तो ये जो है 1971 के जनगणना के अनुसार वो आवंटन किया गया है। नेक्स्ट सवाल की तरफ अगर के हम बढ़ें तो नेक्स्ट सवाल यहाँ पर मेरा है दोस्तों कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? तो अगर के हम मतलब ऑप्शन के अनुसार चले दोस्तों तो उसमें हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा विधानसभा सदस्यों की संख्या है। जैसे कि आपको पता होगा कि आर्टिकल 170 के अनुसार दोस्तों सभी राज्य का जो विधानसभा होता है तथा उसमें जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो अधिकतम 500 हो सकते हैं तथा न्यूनतम 60 हो सकते हैं, इससे कम नहीं होंगे। ठीक, आशा करता हूँ इतना बात आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पे देख लेते हैं जो हिमाचल प्रदेश में है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में टोटल अड़सठ विधानसभा सीट है। अगर के वहीं पे हम देखते हैं मेघालय में, मेघालय में 60 सीट है तथा अरुणाचल प्रदेश में भी 60 सीट हैं दोस्तों, तथा अगर के मणिपुर में जाएं तो वो भी में 60 है, तो मेरा सबसे अधिक हो जाता है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा यहाँ पे देख सकते हैं, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय से सदस्य मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? तो वो है दोस्तों भारत के राष्ट्रपति के साथ के पास, जिसमें दो सदस्यों को वो लोकसभा में मनोनीत करते हैं। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट सवाल है मेरा यहाँ पे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में दोस्तों लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो वो किया गया है आर्टिकल 330 के अनुसार। आप इस बातों को याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा है 111 नंबर क्वेश्चन दोस्तों कि लोकसभा को लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग किया जा सकता है। किस कैसे किया जा सकता है? तो वो प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा किया जा सकता है तथा इसका वर्णन आर्टिकल 85 में मिलता है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल मेरा आता है यहाँ दोस्त 112 नंबर क्वेश्चन, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग किया जा सकता है। तो जैसे कि अभी हम लोग देखें कैसे किया जा सकता है, तो राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर यानी कि प्रधानमंत्री के सलाह पर उसको भंग किया जा सकता है। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा यहाँ पर दोस्त कि लोकसभा में कम से कम कितने सत्र बुलाए जाने चाहिए? तो वर्ष में कम से कम दो बार होने चाहिए तथा दो मतलब जो अधिवेशन होगा दोस्तों उसमें जो गैप होगा छः महीना से अधिक नहीं होना चाहिए। आशा करता हूँ इतना बात आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा यहाँ पे, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो कौन भेजता है दोस्तों? तो वो भेजता है मेरा उत्तर प्रदेश। यहाँ तक तो जो बच्चे आ गए समझो कि बहुत ही ज़्यादा अपने तैयारी को लेकर उत्सुक हैं। बाकी लोग तो बस वीडियो पर टच करेंगे, दो चार मिनट देखेंगे, उसके बाद भाग जाएंगे। मैं सैल्यूट करता हूं ऐसे बच्चों का जिसमें लगन पाया जाता है, जो अपने तैयारी को एक नया आयाम दे रहे हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्त। इसका हम देख लिया, उत्तर जो होगा मेरा उत्तर प्रदेश। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, जहाँ तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे एवं तीसरे दर्जे पर है? तो आपको बताना है कि मतलब लोकसभा का सीट के स्थान के मतलब अनुसार दूसरा और तीसरा में कौन सा है। तो जैसे कि आपको पता होगा दूसरा दोस्तों, दूसरा स्थान जो है मेरा यहाँ पे महाराष्ट्र का है तथा तीसरा स्थान जो है दोस्तों वो मेरा पश्चिम बंगाल का है। ठीक, सॉरी मैं ये थोड़ा सा कुछ गलत बोल गया आपका। तो जो इसका जो दूसरा और तीसरा स्थान पर है दोस्तों वो है मेरा बिहार और महाराष्ट्र। जैसे कि पहला स्थान पर आपको पता होना चाहिए, वो पहला स्थान मेरा किसका है, 80 लोकसभा सीट के साथ में हमारा उत्तर प्रदेश आता है तथा बिहार में जो आता है दोस्तों उसमें 40 सीट आते हैं। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा यहाँ पे, नेक्स्ट सवाल है, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो ये सभी लोग जानते हैं दोस्तों, जो पहला आम चुनाव हुआ था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 117 में अगर के आप आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे वर्णित किया गया है कि राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व निम्नलिखित में से किस आधार पर किया जाता है। तो आप सब लोग जानते हैं कि उनकी जनसंख्या के अनुपात के स्थान पर मतलब आधार पर उनका प्रतिनिधित्व किया जाता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा यहाँ पे कि राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं। राज्यसभा के सदस्य कैसे चुने जाते हैं दोस्तों, तो आपको ये बताना है कैसे चुने जाते हैं। जैसे कि देख सकते हैं ऑप्शन, चार वर्ष के लिए, चार वर्ष के लिए, पाँच वर्ष के लिए, छः वर्ष के लिए या आजीवन के लिए। तो जो राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं दोस्तों वो चुने जाते हैं छः वर्षों के लिए। जैसे कि आपको पता हो, होगा कि राज्यसभा जो है कभी ये भंग नहीं होता है तथा जो इसके सदस्य होते हैं दोस्तों एक तिहाई सदस्य जो होते हैं प्रत्येक दो वर्ष पर ये सेनानिवृत्त होते हैं। ठीक, सेवानिवृत्त होते हैं तथा ये जो चुने जाते हैं दोस्तों छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। आशा करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये क्लास थोड़ा सा लंबा हो गई, लेकिन फिर क्या करूँ, हमको जल्दी से करके ये सारे चीज़ों को आपको पढ़ाना है, इसलिए मैं ज़्यादा ज़्यादा चीज़ों को आपको देने का कोशिश कर रहा हूँ। कैसा लगा वीडियो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताएं तथा लगे रहिए, तैयारी करते रहिए, आपका सिलेक्शन पक्का होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.